क्या कॉंग्रिस का हाथ खामने वाले हैं दानिश अली राहुल गांधी और दानिश अली की मुलाकात ने किसको देदी टेंशन बीजेपी सांसद रमेश बिधुरी लोक सभा में बसपास सांसद दानिश अली के लिए आपत्ती जनक शब्द बोलकर बुरी तरहे से फस गय हैं इधर प्रेशर बढ़ने के बाद बीजेपी को भी आनन फानन में कारण बताओ नोटिस जारी करना पड़ गया लेकिन इन सब के बीच कॉंग्रिस सांसद राहुल गांधी की एक जप्पी ने ना सिर्फ बीजेपी बलकी सपा अध्यक्ष अखिले श्यादव और बीएसपी सुप्रीमो मायावती को बड़ी टेंशन दे दी है अब ऐसा हम क्यों कह रहे हैं उससे पहले आप ये तस्वीरे देखिए ये तस्वीर 22 सितंबर 2023 की है जब लोगसभा में बीजेपी सांसद रमेश बिधूरी के असंसदी शब्दों का शिकार हुए बीएसपी सांसद गान शली से अचानक मिलने राहुल गांधी पहुच गए इस मुलाकात की तस्वीर ने बीजेपी को शायद एहसास करा दिया हो कि उसने कैसे बैठे बिठाए राहुल गांधी को मौका दे दिया है हम इसे मौका इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जहां बीजेपी महिला आरक्षन ब शुबा हुआ था वो वक्त अब सफाई देने में बीत रहा है बीजेपी ना इसे अब उगल पा रही है और ना ही निगल पा रही है जहां हर तरफ रमेश विधूरी के बयान की थूतू हो रही थी तब ही राहुल गांधी 22 सितंबर की शाम को दानिश अली के घर उनसे मिलन पहुच गए अब इस मुलाकात के कई सारे माईने निकाले जा रहे हैं बीजेपी की तरफ से तो खुद ही ये कह दिया गया कि कॉंग्रिस में जाने के लिए इतना ड्रामा क्यों ये ट्विट बीजेपी नेता मुकतार अबास नकवी की तरफ से किया गया है तो अधर पहुच गांसर दानेश अली से राहूल गांधी की मुलाकात मायवती और सपा सुप्रीमो अखलेश यादव को भी टेंशन दे रही होगी और इस टेंशन की बज़े हैं मुस्लिम गोट बैंक सपा सुप्रीमो अखलेश यादव वैसे तो इंडिया गट बंधन में शामिल ह लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि उन्हें यूपी में अपने जनाधार की चिंता नहीं होगी पीच बढ़ गया ऐसे में अखिलेश और मायवती दोनों को ये चिंता सता सकती है कि कहीं 2024 के चक्कर में ये बड़ा वोट बैंक शिफ्ट न हो जाए सवाल तो ये भी उड़ता है कि इस मुद्धे पर मायवती और ब्यस्पी से अधिक राहुल और कॉंग्रेस सक्क्रिय क्यों दिख रहे हैं दरसल कॉंग्रेस लगातार अपने खोए हुए वोट वैंक को वापस लाने की जद्दो जहत में लगी हुई है दानेश अली के बहाने कॉंग्रेस मुस्लिमों को ये संदेश देनी की कोशिश कर रही है कि वो उनके हक के लिए हमेशा ततपर है ऐसे में कॉंग्रेस 2024 चुनाओ से पहले उन्हें अपने पाले में लाने की कोशिश में है बहरहाल इस घटना क्रम से कॉग्रेसिया विपक्ष को वोट बैंक में फायदा होगा या नहीं ये तो आगे ही पता चलेगा लेकिन इतना जरूर है कि रमेश विधूरी ने पार्टी की साख पर बड़ा बट्टा जरूर लगा दिया है